गाइस जैसे जैसे टाइम बढ़ता जा रहा है यूट्यूब जो है और ज़्यादा स्ट्रिक्ट होता जा रहा है और अपने जो मोनेटाइजेशन के रूल है उसको चेंजिंग करता रहता है। गाइस आपके चैनल पर कोई वीडियो पड़ी है और वो प्राइवेट है तो उसका वॉच टाइम काउंट नहीं होता है। और आपको काफ़ी चीज़ों का पता है जिससे कि गूगल एडवर्ड से हम वीडियो को प्रमोट करते हैं तो उसका भी वॉच टाइम काउंट नहीं होता है। और गाइस अभी कुछ टाइम पहले एक पॉलिसी और आई थी जिसमें अगर स्टोरी पर किसी की वीडियो को शेयर करते हैं तो वहाँ से जो वॉच टाइम मिलता है वो भी काउंट नहीं होता है। और गाइस जो शॉर्ट्स का फीचर है वहाँ पर आप उसके डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देते हैं तो वहाँ से भी आपको जो वॉच टाइम मिलता है वो भी काउंट नहीं होता है। तो गाइस ये अपडेट्स के बारे में तो आपको पता ही होगा, लेकिन इस लिस्ट में जो है एक New Update जोड़ दिया गया है जिसमें लिखा है V O D, video on demand. और गाइस इससे रिलेटेड बहुत लोगों ने जो है वीडियोस भी बना दिए हैं और उन लोगों ने बताया है कि अगर आप स्ट्रीमिंग करते हैं और उस टाइम स्ट्रीमिंग करते टाइम जो भी वॉच टाइम आता है वो आपका मोनेटाइजेशन के लिए काउंट नहीं होगा। और गाइज उसके बाद में आप उस वीडियो को पब्लिश कर देते हैं, फिर वो वीडियो एक नॉर्मल वीडियो की तरह हो जाता है और उसके बाद में जो वॉच टाइम आएगा वो काउंट होगा। तो गाइज ऐसा ही बताया गया है। अगर आप यूट्यूब पर सर्च करके देखेंगे तो आपको बहुत सारी वीडियोज़ मिल जाएंगी और सबने इसी तरीके से बताया है। तो गाइज इस वीडियो में आपके सारे डाउट क्लियर करने वाला हूँ वी ओ डी से रिलेटेड। तो गाइज इसलिए वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखना। So hey guys, this is Asif and you are watching Ashu Ki tech. Don't forget to like and subscribe this channel because यहाँ पर आपको फ्रेश कंटेंट मिलता है। सबसे पहले मैं आपका डाउट क्लियर कर देता हूँ। यूट्यूब जब कोई भी अपडेट करता है, कोई बड़ा अपडेट करता है, तो उसके बारे में पहले से ही बताया जाता है। क्रिएटर इनसाइडर नाम से चैनल है, वहाँ पर आपको वीडियोस मिल जाती हैं और वहाँ पर साफ-साफ बता दिया जाता है कि ये न्यू रूल आया है। और गाइस जो मोनेटाइजेशन से रिलेटेड नियम आते हैं, नए रूल्स आते हैं या फिर कोई वॉच टाइम से रिलेटेड कोई गाइडलाइन आती है तो उसके बारे में डिटेल से समझाया जाता है, क्योंकि ये एक काफ़ी बड़ा अपडेट माना जाता है। इस लिस्ट में ये सेक्शन इन्होंने जोड़ दिया है वीओडी का, video on demand का। तो यहाँ से लोगों को कन्फ्यूज़न हो रही है कि यहाँ से जो वॉच टाइम आएगा वो काउंट नहीं होगा। आप लाइव स्ट्रीम करते रहेंगे तो वॉच टाइम काउंट नहीं होगा, उसके बाद में वीडियो पर जितने व्यूज़ आएंगे वो वॉच टाइम काउंट हो जाएगा। और गाइस सभी लोगों ने, जितने लोगों ने भी यूट्यूब पर वीडियोस बनाई हैं, सबने यही बताया है कि उसका वॉच टाइम काउंट नहीं होगा। तो गाइस मैंने एक चैनल पर प्रैक्टिकल करके देखा था, इससे रिलेटेड मैंने एक लाइव स्ट्रीम की थी और वहाँ पर कुछ लोगों ने मुझे वॉच किया था, 20 से 30 लोगों ने जो है वॉच किया था और वहाँ से जो वॉच टाइम आया था मैंने उसको चेक किया एंड नेक्स्ट डे तो गाइस जो उससे वॉच टाइम मिला था वो सभी मोनेटाइजेशन के लिए काउंट हो गया था। और गाइस इससे रिलेटेड इसरार भाई ने एक वीडियो बनाई है और उसमें उन्होंने डिटेल से बताया है, उन्होंने भी लाइव स्ट्रीम की थी और वहाँ से पूरी डिटेल के साथ में उन्होंने बताया है कि जो वॉच टाइम है वो काउंट हो रहा है। अगर आप लाइव स्ट्रीम कर रहे हैं तो वो वॉच टाइम जो है काउंट हो रहा है। तो गाइस यूट्यूब का अगर कोई भी बड़ा अपडेट आता है तो यूट्यूब उसके बारे में पहले से बता देता है। ऐसा नहीं है कि ऑटोमेटिक जो है वो अपडेट आ गया और आपका जो वॉच टाइम है वो काउंट नहीं हो रहा है, ऐसा नहीं होता है। आगे से कोई ऐसा अपडेट आता है और यूट्यूब उसके बारे में नहीं बताता है, वो कोई लिस्ट में नई चीज़ ऐड हो जाती है, उसको आप एक्सपेरिमेंट करके देख सकते हैं और खुद से पता लगा सकते हैं कि जो ये अपडेट आया है वो अभी वर्क कर रहा है, ये नहीं कर रहा है। तो फिलहाल गाइस मैं आपसे यही कहूँगा कि अगर आप इस टाइम लाइव स्ट्रीम करते हैं तो ये जो इन्होंने लिस्ट में जोड़ा है वो वर्क अभी नहीं कर रहा है। अब आगे जाकर वर्क करेगा, आगे जाकर वॉच टाइम काउंट नहीं होगा तो मैं इसके बारे में नहीं कह सकता, लेकिन फिलहाल जो है इसका वॉच टाइम जो है काउंट हो रहा है। डिटेल में वीडियो देखनी है तो आप इसरार भाई की वीडियो देख सकते हैं, मैं उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप वहां से जाकर डायरेक्टली उस वीडियो को वॉच कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं इस वीडियो को देखने के बाद में आपके सारे डाउट क्लियर हो गए होंगे। वीडियो अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें। अगर आपके मन में इससे रिलेटेड और भी कोई डाउट है या फिर आपकी कोई भी प्रॉब्लम है तो आप मुझे comment बॉक्स में बता सकते हैं, या फिर आप चाहें तो मुझे इंस्टाग्राम पर भी डीएम कर सकते हैं। सो फिलहाल गाइस आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।